कि नमस्कार दोस्तों मेरे नाम है प्रताब और आप देख रहें मेरे यूटूब चैनल प्यानो हर्मोनिम प्रताब दोस्तों आपको हुन से अंदाजा लग गया होगा कि आज हम सीखने वाले हैं गणेश भगवान की आरती और जैसा कि गणेश ओतसब भी आ रहा है तो हम सभी मिलकर गणेश ओतसब को बहुत ही हुमदाम से मनाते हैं और जिसमें कि गणेश भगवान की आरती सबसे महन होती है तो सभी औरती बजाना आना चाहिए तो दोस्तो आज इस फूटोरियल में हम औरती बजाना को सीखेंगे ॐअग-श-जैगणफ-गश-जैगणe-श-देवा दोस्तो जो लोग मेरे यूटूब चैनल पर नई है चैनल को खर लीजिए अबसक्राइब सबसे पहले बात करते हैं इस आर्थी को पजाने की के लिए इस के हमने में हिंडी में हमने लिया है feature kala और इंगल्स में नि-सको कि दोस्तों जैसा कि दोस्तों हर सौंग में हर हजन में हर आर्थी में एक इस्थाई एक अंत्रा होता है वैसे ही इसमें एक इस्थाई अंत्रा है तो हम सबसे पहले सीखते हैं इसके इस्थाई को तो इस्थाई में सबसे पहले जो लाइन आती है उस लाइन के बोल है जै गने जय गणेश जय गणेश देवा तो इसको मैं एक बार भजा कर बता देता हूं ताकि थोड़ा समझ में आजाएगा आपको देखिए अब इसको सीखिए भजाना सबसे पहला सब्सक्राइब आता है जय तो जय के लिए आपको एक बार प्रेस करना है इसकी को जय तो एक बार इसको प्रेस करना है दो बार इसको प्रेस करना है देखिए तो यहां वारा जय गणेश जो पहले वाला है वो प्रेस के लिए एक बार इसको दो बार इसको ठीक है अब आता है नेक्स्ट वाला जय गणेश तो वह हमारा यहां पर प्रेस के लिए और फिर गणेश के लिए थीन बार इसको ठीक है एक सी दिश्सट दीश्ट तो यहां तक हमारा जो पहली आयन है जो ज्य जय गनेश जय गनेश यहां तक कम्प्रीट हो गई एक बार पूरी कम्प्रीट लाइन यहां तक हम बजा के देख लेते हैं देखिए अब आगे अब आगे हब्द आता है जय गनेश देवा अब इसको सीखिए देखिए जय जय के लिए एक बार इसको बजाना है जय गनेश तो गनेश को आपको बजाना है गाडेस ठीक है एक बार इसको एक बार इसको एक बार इसको देखिए गनेश ठीक है फिर देवा देवा के लिए दो बार इसको बजा देना है देवा इसको लास्ट वाले जै कने देवा को फिर से समझते हैं जै के लिए एक बार इसको गनेश देवा है ओके यहां पर यह लाइन पूरी क हम्टरीट होगी तो एक बार पूरी अम्प्रीट लाइन हमें एक बार बजाकर लेते देखिए ठीक है यह पूरी लाइन कंप्रीट हो गई है यह आरती में दो बार फिले होई है तो आप भी इसको दो बार भजा देंगे इसके बाद दोस्तों सेकंड लाइन आती है माता जाकी पारवती पहता महा धेवा तो इस लाइन को हम बजाना सीखेंगे तो सबसे पहले मैं आपको थोड़ा सब खजा कर भता देता हूं फिर हम सीखते हैं देखिए ठीक है दोस्तों अब छोड़े-छोड़े सब्दों में सीखिए सबसे पहला सब्द आता है माता तो माता देखिए माता के लिए आपको क्या करना है दो बार इसकी को दवाना है माता थिर जाकी जाकी के लिए एक वारिस को और एक वारिस को जाकी ठीक है इसके बाद सब्दा आएगा भार्वती भार्वती के लिए आपको च्यारवार प्रेस करना है इसकी को भार्वती ठीक है उसके बाद सब्दा आएगा फेता फेता के लिए दो वारिस को फेता ठीक है? फिर महा देवा महा के लिए एक बार इसको और देवा के लिए दो बार इसको महा देवा इस लाइन को एक बार फिर से देख लीजिए माता जाकी आर्वती फिता महा देवा इस तरह से आपकी ये लाइन भी यहां कम्प्लीट हो जाएगी और ये लाइन भी दो बार बजेगी तो इसके वाद क्या होगा दोस्तों जो हमारी पहली लाइन जो हमने सीखी थी जय गनेश जय गनेश जय गनेश देवा फिर से वही लाइन रिपीट हो जाएगी और उसके रिपीट होने के साथ फिर वही लाइन दो दो बार फिले हो जाएगी अब शुरू होगा दोस्तों हमारा अंत्रा तो अंत्रा स्टार्ट करें उससे पहले मैं आपको हता दूं कि अगर आप यूटूब चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकोन जरूर दबा लें ताकि ऐसी ही वीडियो आपको आगे जम में डालूंगा त तो दोस्तों अंत्रे की सबसे पहली जो लाइन आती है एक दंत धयावंत चार बुजा धारी तो इस लाइन को मैं पहले आपको एक बार हजा कर अधा देता हूं फिर हम सीखते हैं देखिए ठीक है अब सीखिए सबसे पहले एक फिर दंत एक के लिए धो वार इसको और धन्त के लिए धो वार इसको तो जब एक साथ बजाएंगे एक दंत ठीक है आगे सब्द आएगा धयावंत तो धयावंत के लिए आपको च्यार वार इसको फ्रेस्क कर देना है देखिए धयावंत इसको च्यार वार धवा देंगे तो आपका धयावंत कंप्लीट हो जाएगा ठीक है इसके बाद सब्द आएगा च्यार तो च्यार के लिए च्यार के लिए सी और हिशार्प यानि एक बार इसको और एक बार इसको च्यार ठीक है फिर लाश्ट का सब्द है जाता है बुजा धारी तो बुजा के लिए बुजा के लिए सी और सी शार्प यानि एक बार इसको और एक बार इसको बुजा उसके बार धारी ठीक है बुजा धारी ठीक है इस लाइन को एक बार फिर से सीखते हैं एक दंत फिर धयावंत फिर चार फिर बुजाधारी इस तरह से आपकी पहली लाइन कंप्रिट हो जाएगी और ये सौंग में दो बार फिले हुई है तो आप भी से दो बार बजा देंगे अब दोस्तो स्टार्ट होगी हमारी सेकंड लाइन के बोल है माते सिंदूर सोहे मूसे की सवारी तो दोस्तों अभी जो लाइन हमने सीखी है ये भी बिलकुल उसी की तरह के लिए होगी बस थोड़ा सा कुछ सब्दों का अंतर है वाकी नोटिशन विकले एक जैसे हैं लेकिन फिर भी मैं आपको एक बार बता देता हूं सबसे पहले बजा कर देख लेते हैं अब इसको बजाना सीखिए माते माते के लिए एक बार इसको एक बार इसको ओके अब हिंदूर के लिए फीन वार इसको सिंदूर के लिए थीन वारिस को फिर आगे सद्धा आएगा सोहे सोहे के लिए भी दो वारिस को सोहे फिर मूसे मूसे के लिए एक वारिस को मूसे आगे सद्धा आएगा की की के लिए एक वारिस को की ठीक है लाश्ट में सद्धा आएगा सवारी सवारी के लिए एक बार खिर से देखिए माथे सिंदूर सोहे मुसे की सवारी इस तरह से आपकी सेकंड लाइन भी कंप्रीट हो जाएगी तो यह लाइन भी आप दो बार प्ले कर देंगे यहां कि मैं यह बता दूँ कि दोस्तों होता क्या है आरती में सबसे पहले मैंस सिंगर गाता है फिर उसके बाद कुछ कोरस करने करनी आगे की जो भाएन आती है दोस्तों वह पान चड़े फूल चड़े और चड़े महेवा तो दोस्तों यह लाइन जो सबसे अच्छ्ट लाइन सीखी थी जयगणेश जयगणेश देवा बिलकुल उसी की तरह प्ले हो जाएगईश फिर भी मैं जल्दी जल्दी आपको खता देता हूँ, देखिए, फान चड़े, फूल चड़े, एक बाद फिसे देखिए, फान चड़े, फिर फूल चड़े, और चड़े, और चड़े, मेवा, एक बाद फिर से देखिए, फान चड़े, फूल चड़े, और चड़े, मेवा, फिक है दोस्तो, इसके बाद आएना आएगी, हडुआन को भोग लगे, संत करे, सेवा, तो दोस्तो, जो स्थाई की जो सेकंड लाइन हमने सीखी थी, माता जाकी, फारवती, फिता, महादेवा, बिल्कुल उसी की थरे धेटो ये लाइन अज जाएगी, फिर भी हम एक बार बजा कर देख लेते हैं, लडुआन को भोग लगे, संत करे, सेवा, एक बार फिर से देखिए, लडुआन को भोग लगे, संत करे, सेवा, हीगे दोस्तो, तो यहाँ आपका जो अंतरा है वो कंप्रीट हो जाएगा, इसके बाद फिर से जो हमने इस्ठाई जो परहा जाय था जएगणेश, जएगणेश, देवा, माता-जागी, पार वती, पिता, महा देवा तो फिर से वही इस्ठाई हो जाहेगा, इसके बाद दोस्तो बाकी अंतरे आएंगे और तो अंदन को आंक देद, खोड़न को खाया, बांजन को पोत्तर देद, हिर्धन को माया, तो दोस्तो जो अंतरा हमने अभी सीखा है, बिल्कुल इसी की धरे सारे अंतरे पिले हो जाएंगे, तो यहां आपका सौंग कंप्रीट हो जाएगा, दोस्तो अगर वीडियो अच्छा लगा हो, तो चैनल को सब्सक्राइब खरूर कर लें, चैनल को लाइक कर दें, शेयर कर दें, मिलते हैं, नेक्ट वीडियो में, तब तक के लिए, थैंक यू.